इस वक्त हम पहुंच चुके हैं अयोध्या में प्राचीन हनुमानगढ़ी मंदिर में, जिस मंदिर के बारे में मैंने जिक्र किया था कि भगवान राम जब लंका से अयोध्या जीत कर आए थे तो उन्होंने हनुमान जी को ये जगह रहने के लिए दी थी। और आज से करीब ऐसा कहा जाता है कि तीन सौ साल पहले महंत अभय रामदास जी ने इस मंदिर को बनवाया था। और यहाँ पर इस मंदिर के अंदर ऐसी कई सारी चीज़ें रखी हुई हैं, ऐसे कई सारे निशान भी रखे हुए हैं जो अयोध्या से जीत कर लाए भी गए थे, जिनमें हनुमान निशान सबसे बड़ा बताया जाता है। तो ये मंदिर देखिए और यहाँ के लोगों से भी हम बात करने की कोशिश करेंगे, लेकिन सबसे पहले आप देखिए प्राचीन प्राचीन हनुमानगढ़ी का जो मंदिर है, जिस मंदिर के बारे में अलग अलग मान्यताएं हैं। कहा जाता है कि भगवान राम ने उस वक्त ऐसा इसलिए किया था क्योंकि हनुमान जी को अयोध्या का सेनापति तो कहा जाता है, और जो भी भक्त भगवान राम के दर्शन करने के लिए यहाँ पर आए तो सबसे पहले वो हनुमानगढ़ी में आकर पहले हनुमान जी के दर्शन करें, उसके बाद आगे उनकी जो है जो दर्शन करने की प्रक्रिया है वो बढ़े। यहाँ के लोगों से अगर हम बात करने की कोशिश करें तो सर जय श्री राम, जय हनुमान। कहाँ से आए आप?
बम्बई से, मुंबई से।
मुंबई से आए। मुंबई से हनुमानगढ़ी मंदिर का दर्शन आपने कर लिया हनुमान जी का, कैसा लग रहा है?
जी। हाँ जी, हाँ जी, बहुत अच्छा।
कहा, कहा जाता है कि हनुमान जी के दर्शन अयोध्या में आके सबसे पहले करने चाहिए,
जी, क्योंकि वो यहाँ यहाँ के पालक वो कहते हैं ना, वो हनुमान जी को माना गया है।
सेनापति हनुमान जी।
हाँ, सेनापति या पालक है।
ठीक है, जय श्री राम। क्या नाम है आपका?
जय श्री राम, जय अयोध्या धाम। मेरा नाम केशव शर्मा है।
केशव जी, कैसे हैं आप?
एकदम बढ़िया, अद्भुत।
कैसा लग रहा है अभी? हनुमानगढ़ी का जो प्राचीन मंदिर है इसके बारे में बताइए, यहाँ पर जो निशान रखे गए हैं आ, क्या विशेषताएं हैं वो बताइए।
इधर का तो ये है कि ये गढ़ी मंदिर नहीं है, साक्षात बालाजी महाराज बैठे हैं हनुमानगढ़ी में। और इसकी तो महत्वपूर्णता ये है कि ये चाहे तभी इनके दर्शन संभव हो पाते हैं, वरना कितना भी सामर्थ्य हो, कितना भी पूंजी हो और कितना भी बल हो, इनके दर्शन ऐसे नहीं संभव है। ये गढ़ी के बाबा की महिमा है। हम तो यही कहेंगे कि वो व्यक्ति बहुत ही भाग्यशाली है जिसने बालाजी महाराज अपने दर्शन उनको दिए हैं।
अच्छा, हम अयोध्या आते हैं, सबसे पहले हनुमान जी के दर्शन करते हैं, उसके बाद की जो प्रक्रिया होती है कनक भवन जाते हैं या भगवान राम के मंदिर में जाते हैं।
अयोध्या तो पूरा ही स्वर्ग है। किसी भी गली, किसी भी मोहल्ले और किसी भी नुक्कड़ पे चले जाओ, राघवेंद्र सरकार किसी न किसी रूप में और बालाजी महाराज किसी न किसी रूप में सेवा करते और अपना आशीर्वाद देते ही मिलेंगे।
बोलिए जय श्री राम।
जय श्री राम, जय अयोध्या धाम।
देखिए हनुमानगढ़ी मंदिर में विशेषताएं क्या हैं, पंडित जी बता रहे थे। जी क्या नाम है आपका? जय श्री राम।
जी जय श्री राम। मैं सुनीता बौड़ाई विद्यार्थी उत्तराखंड से हूँ और प्रदेश प्रवक्ता भाजपा हूँ। और आज हम पूरे परिवार के साथ में यहाँ पे श्री राम लला जी के दर्शन के लिए आए हैं। और दो दिन से हमारा पूरा परिवार यहीं पे है और श्री राम लला जी के दर्शन हम कर चुके हैं और अब जाने का मन नहीं कर रहा है, दोबारा दोबारा वापस वापस घूम रहे हैं। तो हनुमानगढ़ी में हमने बालाजी के दर्शन भी किए और बहुत ही आनंदमयी माहौल है। पूरा भारत जो है इस वक्त रामोत्सव मना रहा है और विश्व में एक जो मैसेज है वो जा रहा है कि आप सभी लोग जो हैं बाईस जनवरी के बाद भारत आएँ और जितने भी राम भक्त पूरे विश्व में हैं वो सभी आके श्री राम लला जी के दर्शन करें और पुण्य लाभ प्राप्त करें।
अच्छा, आप आ, आपने कहा कि आप बीजेपी की प्रवक्ता हैं, आप भी बिल्कुल नॉर्मल तरीके से आ रही हैं, आप चाहते तो मतलब अलग से आती। आरोप जो लगाए जाते हैं वो तो निराधार लग रहे हैं।
देखिए ऐसा है, मैं तो ये कहूँगी कि विपक्ष को तो मैं इतना ही कहूँगी कि जब नाश मनुष्य पर छाता है तो पहले विवेक मर जाता है। तो किसी को भी ऐसे समय में, ऐसे खुशी के माहौल में जब पूरा भारत जो है दिवाली का दिवस, ये महोत्सव और उत्सव मना रहा है, तो ऐसे समय में कभी भी गिला शिकवा एक तरफ रखिए और राम भक्त बनकर अपने दर्शन कीजिए और रामलला जी सबका भला करेंगे। और पूरे विश्व में जो एक मैसेज जाना चाहिए, जो पॉजिटिविटी जानी चाहिए, वो होना चाहिए। बाकी नेतागिरी अपनी जगह है, वो अलग एक प्रोफेशन है, उसमें आप अलग से अपना करिए जितना हंड्रेड परसेंट करना है। लेकिन यहाँ पे राम भक्त सभी राम भक्त हैं, चाहे किसी भी दल के हैं, पार्टी के हैं, किसी भी विचारधारा के हैं, सभी राम भक्त हैं और सभी राम भक्तों को एकजुट होकर आना चाहिए और श्री राम लला जी के दर्शन करने चाहिए।
बोलिए जय श्री राम।
जैसे ये दीदी बोली है कि विपक्ष के बारे में आप सवाल पूछे हैं, उसमें मैं एक छोटा सा कविता बोलना चाहता हूँ कि जो जो नेता करेगा सनातन पर प्रहार, जो नेता करेगा सना, सनातन पर प्रहार, उसका गिरेगा सरकार। कुर्सी बचा के रखना है तो करो राम से प्यार, कुर्सी बचा के रखना है तो करो राम से प्यार।
कुर्सी बजाकर रखना है तो करो राम से प्यार। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम शिवा हिंदुत्वा, मैं तीर्थराज प्रयाग से आया हूँ। मैं अपने भारत को हिंदू राष्ट्र के लक्ष्य तरफ ले जा रहा हूँ। हमारी टीम आई है।
हनुमान जी के दर्शन करके आपको कैसा लगा, क्या मान्यताएं हैं आप?
हनुमान जी के दर्शन करके बहुत भव्य लगा, बहुत अच्छा है। प्रभु श्री राम भी आ रहे हैं, बाईस तारीख को आ जाएंगे, प्राण प्रतिष्ठा होगा, फिर सब श्रद्धालु अपने मन से दर्शन करेंगे। अभी कुछ है वहाँ पे नियम कानून प्रक्रिया लगा है, फिर भी अच्छा हो रहा है, दर्शन अच्छा हुआ है, बहुत अच्छा हुआ है, इसके लिए धन्यवाद कहना चाहता हूँ।
आप लोग बताइए, क्या नाम है?
हमारा नाम विकिल रावत है, हम बागेश्वर धाम से आए हुए हैं दर्शन करने।
अच्छा, बागेश्वर धाम से आप आए हैं, कैसा लगा हनुमान जी का दर्शन?
जी जी। हनुमान जी का दर्शन करके बहुत अच्छा लगा, लेकिन बाईस तारीख को जो प्राण प्रतिष्ठा हो जाएगी, जब तो पूरा अयोध्या स्वर्ग जैसा अभी माहौल है ऐसे ही रहेगा पूरे पूरी जिंदगी अयोध्या में माहौल बहुत अच्छा।
बोलिए जय श्री राम।
जय जय श्री राम।
देखिए जय श्री राम के नारों के साथ इस वक्त अयोध्या में आप कहीं भी रहिए, किसी भी कोने में रहिए, आपको यही नारा हर जगह सुनने को मिलेगा, जय श्री राम। तो हनुमानगढ़ी पे इस वक्त मैं जैसा जिक्र कर रहा था, मैं मौजूद हूँ और यहाँ पर भी दर्शन करने जो श्रद्धालु आते हैं सबसे पहले आते हैं और सबकी अपनी अपनी भावनाएं होती हैं, लेकिन अलग अलग चीज़ हमें देखने को मिली। अभी जिस तरह से हमने देखा कि नेता हो, अभिनेता हो या फिर कोई आम इंसान हो, सबके लिए एक जो प्रक्रिया होती है उसी प्रक्रिया के तहत लोग दर्शन करना भी चाहते हैं और ऐसा करना भी चाहिए। कैमरा पर्सन गौरव सक्सेना के साथ देवनाथ पांडे, गुजरात फर्स्ट, अयोध्या।